Everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि एक डिफरेंट सेक्टर मतलब एग्रोकेमिकल सेक्टर के अंदर कामकाज करती है। बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। 10 साल में इसने निवेशकों को दोस्तों माला माल कर दिया है। एग्रोकेमिकल में इस बेहतरीन रैली लगातार बनी हुई है, पैसा 100 गुने से भी ज़्यादा किया है। स्टॉक बहुत ही शानदार है, लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कर सकते हैं आप। तो दोस्तों बात कर रहा हूँ दिग्गज कंपनी एग्रोकेमिकल के बिजनेस में कार्यरत है BHArat RASAYAN के बारे में। बहुत ही शानदार स्टॉक है, लगातार पैसा इसने बना के दिया अपने निवेशकों को। स्टॉक बीएसई एनएसई दोनों में ही लिस्टेड है। आइए देखते हैं आज 10 सितंबर को कैसा कारोबार हुआ। करीब साढ़े तीन परसेंट की तेजी एनएसई में देखने को मिली, तीन सौ तैंतीस रुपये के आसपास तेजी रही। नौ हज़ार दो सौ संतानवे पे ये स्टॉक आज क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज 8963, नौ हज़ार निन्यानवे आज ओपन हुआ था। नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर का हाई बना के नौ हज़ार एक रुपये आज दिन का लो BHArat RASAYAN के स्टॉक ने दोस्तों लगाया है। बहुत ही नंबर वन कंपनी है, लॉन्ग टर्म का विजन रखिए आप तो आपको अच्छा खासा पैसा बना के दे सकती है। आइए रिटर्न की प्रोफाइल देखते हैं अब तक कैसा पैसा बनाया। तो आज बीएसई में करीब 3.76% की तेजी BHArat RASAYAN के स्टॉक ने दोस्तों बना के दिखाई। बीते एक वीक में इसमें थोड़ी कमजोरी बनी हुई है, एक दशमलव आठ पाँच परसेंट डाउन रहा है। एक महीने में स्टॉक करीब करीब साढ़े पंद्रह परसेंट से ज़्यादा गिरावट दिखा रहा है। 2020 के अंदर 48% से ज़्यादा की रैली रही है। बीते एक साल में 88% का स्टॉक रैली कर चुका है। तीन साल में निवेशकों को दिए हैं 218% के रिटर्न। 10 साल में निवेशकों को कर दिया है दोस्तों माला माल, जैसा कि मैंने थंबनेल में भी लिखा है कि पैसा 100 गुना और उससे ज़्यादा भी कर दिया है स्टॉक ने। तो ऐसी कंपनी में पैसा लगाइए, भरपूर पैसा आप कमा सकते हैं। एग्रोकेमिकल की नंबर वन कंपनी दोस्तों 9,903% के रिटर्न दे के पैसा 100 गुना से ज़्यादा हो गया। चार्ट आप देख सकते हैं किस टाइप का, पिचहत्तर रुपये वाला स्टॉक ग्यारह हज़ार रुपये के से भी ज़्यादा का हाई लगा चुका है। तो ऐसा दिग्गज स्टॉक है। और एक और बात दोस्तों, इसमें वॉल्यूम ज़्यादा रहते नहीं है क्योंकि स्टॉक बहुत ही कम लोगों के पास है और लिक्विडिटी मार्केट में इसके शेयर पे थोड़ी कम है। तो 10 सितंबर को नौ हज़ार दो सौ संतानवे पे क्लोज होता है। वॉल्यूम जो ट्रेड हुए आज के दिन वो चार हज़ार छः सौ पंद्रह शेयर के हुए। स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की है। तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस बावन वीक लो, दस ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये का बावन वीक हाई लगाया है। बहुत ही शानदार स्टॉक है। एग्रोकेमिकल पूरी तरीके से न्यूज में है। जैसा कि आप जानते हैं इस साल मानसून भी बहुत ही टाइम पे आया था। अट्ठासी परसेंट के आसपास रिटर्न दिए एग्रोकेमिकल की कंपनी है। बीते एक साल में अट्ठासी परसेंट की रैली कर चुका है। अभी बहुत ही अपॉर्चुनिटी क्योंकि एक स्मॉल कैप कंपनी तीन हज़ार नौ सौ अड़तीस करोड़ का मार्केट कैपिटल और पी वैल्यूएशन भी ज़्यादा नहीं, करीब करीब साढ़े तेईस और चौबीस के पी पे कामकाज कर रही कंपनी। अच्छी कंपनी है दोस्तों, लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इसमें ऐड करते रहिए पैसे को, जब भी मौका मिले आपको पैसा बना के देगा बहुत ज़्यादा।
शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं तो प्रमोटर के पास चौहत्तर दशमलव आठ तीन परसेंट की होल्डिंग है, एफ I I के पास होल्डिंग पॉइंट टू एट परसेंट की, म्यूचुअल फंड के पास पॉइंट फोर सिक्स परसेंट की होल्डिंग है। हम आप individual investor sorry non institutional investor इसमें जो है वो चौबीस दशमलव तीन आठ परसेंट, अदर डी I I के पास पॉइंट जीरो फाइव परसेंट की होल्डिंग दोस्तों स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। वहीं जो मेजोरिटी स्टॉक के जो शेयर होल्डर हैं दोस्तों, जो मेजोरिटी शेयर होल्डर हैं वो इसके प्रमोटर हैं, आप देख सकते हैं। प्लेज प्रमोटर होल्डिंग नन मतलब गिरवी रखे शेयर की समस्या नहीं। म्यूचुअल फंड की एक स्कीम ने पैसा लगाया है, एफ I I की पंद्रह स्कीम ने पैसा लगाया। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग जो है वो संत नारायण गुप्ता के पास तेईस दशमलव आठ एक परसेंट की holding. Highest public holding share holder जो है वो अम्बा सिक्योरिटीज़ के पास फोर पॉइंट सेवन सेवन परसेंट की होल्डिंग। आप हम जैसे जो रिटेल निवेशक हैं साढ़े नौ परसेंट की होल्डिंग रखते हैं BHArat RASAYAN के स्टॉक के अंदर। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये प्योर मल्टी बैगर स्टॉक है, ऐड करते रहिए जब भी मौका मिले, जब भी गिरावट हो ऐड करना इसको स्टॉक को दोस्तों।